तो गाइज अगर आपके सामने बताने जा रहा हूँ कि सैमसंग के अंदर कौन सी अपडेशन हुए तो गाईज अगर आपके वाद S7 Edge और S7 है तो आप भी अपने मुबाइल फोन के अंदर Nogget का अपडेशन करा सकते हैं जी हाँ आप भी अपने मुबाइल फोन को सर्विस सेंटर पे ले जाके इसली आप इसको अपने मुबाइल फोन पे अपडेट करवा सकते हैं और आप जैसा कि जानते हैं कि Nogget का जो अपडेशन हुआ है वो रिसेंटली आया है तो आप भी अपने मुबाइल फोन को ले जाके सर्विस सेंटर से इसली इसे अपडेट करवा सकते हैं तो चलिए देखते हैं कि क्या है आफ्टर अपडेशन के वाद इसके अंदर जो जो फीचर्स एड़ हुए हैं क्या फंक्शन में डिफरेंस आये हैं क्या कैमरा कॉलिटी है क्या चीज़े हैं तो लेट सी देखते हैं क्या आप तो जैसे कि आप सब देख रहे हैं नॉर्मली मेरे स्क्रीन का जो व्यू है ये फर्स्ट व्यू जो उसका आ रहा है तो आप देख सकते हैं इसको और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लाइट शो में नीचे करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे सारे options दिख रहे हैं वाइफाई, वाइब्रेट, ब्लूटूथ, मॉबाल डेटा, पोर्ट्रेट, टॉच, पावर सेविंग्स, फ्लाइट मोड, पॉफॉर्मेंस मोड, ब्लू लाइट, मॉबाल होर्सपॉर्ट, प्राइवेट मोड अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे यह options एड किये गए हैं अगर मैं इसको left में करता हूँ swipe करके तो यहाँ पे other options दिखाता है location, NFC, always on, smart view, phone visibility, do not disturb and sync तो यह options जो shortcuts होते हैं main, main shortcuts वो आपको slides में दिया गया है इसके बाद आप देखते हैं जहाँ पे right side पे mic का option है वहाँ पे आगे लिखा हुआ है search phone and scan for nearby devices यानि कि guys अगर आप किसी भी mobile phone के साथ device पे आपका documents, आपके notes, आपके photos, आपके images, whatever you want to share with any device you can easily share it, cause आपको कोई भी application की need नहीं है, आप easily via bluetooth के through, आप easily इसको share कर सकते हैं जो कि यह बहुत ही advanced feature है, आपको कहीं नहीं जाना है, आपको सिर्फ सर्च करना है, उस device को on करके और search करके उस पे यह share कर देना है उसके बाद आता है blue light filter, वैसे तो यह blue light filter जो है, आपकी screen को बिल्कुल dim कर देगा, light yellow type का color हो जाएगा इसका मैं इसके अंदर blue filter option अगर on भी करता हूँ, तो वो आपको visible नहीं होगा, cause यह मेरे screen recorder पे show नहीं हो रहा है तो मैं आपको बता है तो blue light filter की need क्या है इसके अंदर, वैसे गाइस blue light filter इसलिए दिया गया है कि आप अपने mobile phone के अंदर battery को save कर सके, जैसे power saving का option आप देख सकते हैं, वैसे ही आप अपने mobile phone के अंदर blue light filter भी on कर सके, जिससे आपके mobile phone के अंदर battery ज्यादा खर्च नहीं बचा सकते हैं, इसके बाद हम यहां से जाते हैं settings में, settings में आप आके देखते हैं guys, तो आप अंदर के interface को देखिए, काफी चीज़े graphically और जो इनके font से काफी change हुए है, हाला कि मैंने अपने fonts automatically select कर रखे हैं, जैसे कि अगर मैं display में जाता हूँ, तो आप easily यहां पर आके पता देगा, कि आपके कौन से आपने font चूज कर रखे हैं, वैसे मैं आपको दिखायाता हूँ, वैसे यहां पर और भी other options है, वो भी बताया है तो मैं आपको, जैसे screen, zoom and front font में जाप जाएंगे, तो यहां पर देखिए, small, large का option दे रखा है, font size दे रखा है, और जैसे कि मै इसको small और large कर सकते हैं, font size को tiny और huge कर सकते हैं, यह काफी easy है, काफी convenient है, जिनको थोड़ा दूर का देखने का, अदर किसी को पास को देखने का होता है, वो easily इस चीज को apply कर सकते हैं, और अपनी mobile phone के साब से use कर सकते हैं, बाकी blue light filter के बारे में आपको बताई चुका हूँ, आप जाता हूँ, जैसे कि आप जाते हैं कि auto brightness की जो है level और आप देखिए इसके अंदर, यहाँ पे एक option दिया गया है, auto brightness और show control on top, तो जो auto brightness है guys, यह इसलिए दिया गया है, जैसे कि हम कभी room में जा रहे है, room से हम कभी बाहर जा रहे हैं, जैसे हम कई बार mobile phone receive करते हैं, कि यह call आता है भार, हम लोग आउट्डोर में होते हैं, तो हमारे phone के screen के अंदर बिल्कुल दिखता नहीं है धूप के अंदर, तो यह auto brightness जो है, वो automatically sensors के according अपना brightness दिखाता है, और हमको easily visible होता है, सब चीजी देखने में, वो धूप के अंदर, सबसे जादा यह चीज काम आत जो option इसके अंदर पहले दिए गए थे, उससे बिल्कुल opposite हो गया है, और इतना इतना अच्छा advance, इतना update दिया गया है, कि इसके अंदर सारी चीज़े change हो गई है, जैसे कि मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, कि मैंने recently अभी music system play खरीदा था, उसके अंदर मैंने music play किय गया, तो guys उसका सच sound था, वो इतना अच्छा sound था, but after update यह और भी unique sound हो गया है, यह amazing sound हो गया एक्दम, आप जैसे भी sound आप सुनते हैं, आपको बहुत amazing sound सुनाई देगा, और बहुत digital sound हो गया है, तो यह मेरा experience है, मैंने जो चीज़े देखी हैं इसके अंदर, और यहां के जो भी आप updation करवाते हैं mobile phone के अंदर, इतना smooth हो गया है, touch इतना अच्छा हो गया है इसका, कि आप खुद बोलेंगे कि यह नॉगट के updation के बाद मुझे काफी अच्छा लग रहा है, और literally ऐसा feel होता है कि जैसे आपने कोई नया phone खरीद लिया हो, guys आपका new phone आपको feel करा इतना unique और amazing software updation होई है, इसके बाद हम जाते हैं camera में, तो camera में आप देखते हैं, guys, तो यहाँ पर options मिलते हैं, like अगर मैं swipe करता हूँ, जा पर shortcut keys दे रखिए, swipe करता हूँ, तो यहाँ देखे, auto pro, panorama, selective focus, slow motion, hyperlapse, food, virtual shots, video collage, live broadcast, so guys, यह आपको shortcuts दिए गए हैं, जो camera में phone के होते ही हैं, इसके अलावा आप यहाँ पर left में करते हैं, तो सारे filters दे रखें आपको, तो आप कोई भी filter easily select कर सकते हैं, यह normal phones में होता है, और सबसे अची बात यह सर, इसके update के बाद ना, आपके mobile phone के camera quality के अंदर भी बहुत difference आने वाला है, आपको इतना मज़ा आएगा कि आपको और भी अच्छी और बहुत ही चीज होताने वाला है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि HDR जहां पर लिखा हुआ है, इसके left में camera का option है, तो आप इस पर click करेंगे, तो आपका यह front start हो जाएगा, अब इसके आप वापिस से click करेंगे, तो आपका back start हो जाएगा, तो यह दिखे है, लेकिन अब मैं आपको एक नही टेक्निक बताने वाला हूँ, इसके अंदर, अगर आपका back camera start करना है, तो आप इसको thumb को अपने screen के उपर रखें, और इसको थोड़ा सा ऐसे उपर की तरफ कर दें, तो आपका front start हो जाएगा, अब जैसे आपको back करना है, वापि देख सकते हैं, तो guys, यह बहुत अच्छी features दी गई है इसके अंदर, क्योंकि आपको instant photograph लिक करना होता है, instant video बनाना होता है, तो यह बहुत चीज गई है, चाहे वो selfie ले रहे हो, चाहे हम किसी की portrait photograph निकाल रहे हो, तो यह बहुत fast है, बहुत unique feature है, और इसके अलावा इसमें एक feature और दिया गया है, शायद बहुत लोगे लिए उपरानी चीज हो, और बहुत लोगे लिए नहीं भी चीज हो, मुझे अभी recently पता लगाया है, जैसे कि आप जानते हैं, Apple के phones में live images के options होते हैं, वैसे ही इस phone के अंदर भी live image का option दिया गया है, वो settings में जाके आपको करन video clip of what happened before each picture is taken, यानि कि आप कोई भी photograph आप click कर रहे हैं, तो उसका थोड़ा सा पार्ट उसको as a video भी लिता है, और सबसे चीज बात यह है, आप यह photograph को जब click करते हैं, जब किसी का share करते हैं, तो इस nougat option के अंदर WhatsApp जब करते हैं, तो GIF का option आता है, वीडियो का option आता है, प् बहुत अच्छी अफडेशन आई है इसके अंदर, तो गाईज, मैं जो आपके सामने यह बता रहा हूँ, यह बहुत अच्छी चीज है, बहुत डिफरेंट है, न्यू एडवांस लेविल पे है, आप भी अपने mobile phone को एडवांस में इसको अपडेट करवाईए, और यहाँ यह आपके सामने दिखाया है, तो हमें इसके अंदर, Android version, Nogget, तो यह Nogget option है, और यह इसका Android version है, तो गाईज, यह option जो दिखाया रहा है, आपको इसके अंदर, Nogget का, यह काफी different है, काफी new है, और आप easily इसको enjoy कर सकते हैं, तो गाईज, अगर आपको यह वीडियो पसंद गाईज, तैंक यू सो मच, यह न्यूस थी टेक्नो कलब की दरव से,